नमस्कार, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, Current Affairs की हम जो टेस्ट सीरीज चला रहे हैं पचास महत्वपूर्ण प्रश्नों की, उसका जो अगला भाग है उसको आज हम कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज का हमारा जो टेस्ट संख्या सात है इसमें हमने कौन-कौन से महत्वपूर्ण पचास Current Affairs के प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, किस राज्य के द्वारा जो है कौशल्या मातृत्व योजना को लॉन्च किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो कौशल्या मातृत्व योजना को लॉन्च किया है छत्तीसगढ़ की गवर्नमेंट ने, यानी कि ऑप्शन आपका जो सी है बिल्कुल सही है। छत्तीसगढ़ की जो गवर्नमेंट है उसके द्वारा कौशल्या मातृत्व योजना को हाल ही में लॉन्च किया गया था। तो आप इसे याद रखिएगा, यह जो योजना है माताओं व बच्चों को कुपोषण से बचाने के लिए लॉन्च की गई। आप ध्यान दीजिएगा, माताओं और उनके बच्चों को कुपोषण से बचाने के लिए इस योजना को लॉन्च किया गया है, कौशल्या मातृत्व योजना। इस योजना के अंतर्गत दूसरा बच्चा पैदा होने पर, आप ध्यान दीजिएगा, इस योजना के अंतर्गत दूसरा बच्चा पैदा होने पर जो है पाँच हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाएगी छत्तीसगढ़ की गवर्नमेंट के द्वारा। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगला प्रश्न हमारा है, और देश की पहली भूतापी क्षेत्र विकास परियोजना का जो निर्माण है कहाँ पे किया जाएगा? <clears throat> तो देश की जो पहली भूतापी क्षेत्र विकास परियोजना है यह कहाँ पर निर्मित की जाएगी? तो पूर्वी लद्दाख के पूगा गांव में। आप यहाँ देखिएगा, पूर्वी लद्दाख का एक पूगा गांव है, पूर्वी लद्दाख का एक पूगा गांव है, यहीं पे जो है देश की पहली भूतापी क्षेत्र विकास परियोजना का निर्माण किया जा रहा है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, पूर्वी लद्दाख के पूगा गांव में, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा यहाँ पे है, राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में एस एन सुब्रमण्यम को, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, एस एन सुब्रमण्यम को जो है राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। तो ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है। निम्न में से किस देश ने भारतीय सेना प्रमुख मनोज मुकुंद नरवणे को अपने देश की मानद उपाधि से सम्मानित किया? आपको उस देश का नाम बताना है। तो यह देश है नेपाल। हाल ही में नेपाल ने भारतीय सेना प्रमुख मनोज मुकुंद नरवणे को अपने देश की मानद उपाधि से सम्मानित किया था। तो राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि नेपाल ने। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में जारी जो बौद्धिक संपदा सूचकांक दो हज़ार इक्कीस जारी किया गया हाल ही में, इसमें भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ आपको बताना है। तो सबसे पहले आप याद रखिएगा, यह जो बौद्धिक संपदा सूचकांक दो हज़ार इक्कीस है इसको प्रकाशित किसने किया है? तो आप ध्यान दीजिएगा, यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स की एक संस्था जिसका नाम है ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर। आप याद देखिएगा, यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स की एक संस्था है जिसका नाम है जी आईपीसी यानी कि जीआईपीसी का मतलब क्या होता है? ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर। इसी के द्वारा जो है बौद्धिक संपदा सूचकांक को जारी किया गया तथा इस सूचकांक में पहले स्थान पे था अमेरिका, दूसरे स्थान पे था यूनाइटेड किंगडम, तीसरे स्थान पर था जर्मनी और भारत को स्थान प्राप्त हुआ है चालीसवां। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा, जो बौद्धिक संपदा सूचकांक 2021 जारी किया गया था इसमें भारत का स्थान है चालीसवां और पहले स्थान पे अमेरिका है, दूसरे स्थान पे यूनाइटेड किंगडम है और तीसरे स्थान पे जर्मनी है। तो इसे आप याद रखिएगा तथा इसको जारी किया था यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर ने। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा यहाँ पे है, हाल ही में तीन दिवसीय मांडू महोत्सव का जो आयोजन है कहाँ पे किया गया? तो हाल ही में तीन दिवसीय मांडू महोत्सव का जो आयोजन है किया गया मध्य प्रदेश में, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, मध्य प्रदेश में। अगला प्रश्न हमारा है, इथेनॉल उत्पादन संवर्धन नीति 2021 को बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है, आपको बताना है। तो इथेनॉल उत्पादन संवर्धन नीति 2021 को बनाने वाला देश का पहला राज्य बन गया है बिहार, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, बिहार। अगला प्रश्न हमारा है, किस देश ने मंगल ग्रह पर अपना पहला मार्स रोवर झुरोंग को जो है सफलतापूर्वक लैंड कर दिया, आपको बताना है। तो जो मार्स रोवर झुरोंग है यह किस देश का है? तो चाइना का यह मार्स रोवर है झुरोंग, जिसने हाल ही में सफलतापूर्वक लैंडिंग की थी। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है, चीन का यह मार्स रोवर जिसका नाम है झुरोंग। अगला प्रश्न हमारा है, और देश किस देश में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा शुरू की गई परियोजना और प्रोजेक्ट दंतक के जो है साठ वर्ष पूरे हो गए हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो प्रोजेक्ट दंतक जो है यह शुरू की गई थी भूटान में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। आप याद रखिएगा, हमारे देश की जो सीमा और सड़क संगठन है उसके द्वारा जब प्रोजेक्ट दंतक की शुरुआत की गई थी भूटान में, आप इसे ध्यान दीजिएगा। कब शुरू किया गया था यह प्रोजेक्ट दंतक? तो 24 अप्रैल 1961 को, आप ध्यान दीजिएगा, 24 अप्रैल 1961 को प्रोजेक्ट दंतक की शुरुआत की गई थी बी आर ओ यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा भूटान में, तथा इसी प्रोजेक्ट दंतक के 60 वर्ष पूरे हो गए हैं हाल ही में। तो आप इसे याद देखिएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका भूटान में। अगला प्रश्न हमारा है, 11 फरवरी को किस व्यक्ति के पुण्यतिथि को समर्पण दिवस के रूप में मनाया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो दिए गए ऑप्शंस में से किसकी पुण्यतिथि को हम समर्पण दिवस के रूप में मनाते हैं? तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जो पुण्यतिथि होती है ग्यारह फरवरी को, उसको हम समर्पण दिवस के रूप में मनाते हैं। तो राइट आंसर आपका जाएगा पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जो पुण्यतिथि होती है ग्यारह फरवरी, उसको हम समर्पण दिवस के रूप में मनाते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, बारहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2020 की जो अध्यक्षता है किसके द्वारा की गई?
तो बारहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2020 की जो अध्यक्षता की गई थी व्लादिमीर पुतिन के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, व्लादिमीर पुतिन। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, किसने छात्रों को शैक्षिक अवसर प्रदान करने के लिए लद्दाख इग्नाइटेड माइंड्स प्रोजेक्ट शुरू किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो लद्दाख इग्नाइटेड माइंड्स प्रोजेक्ट को शुरू किया गया भारतीय सेना के द्वारा, यानी कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। छात्रों को शैक्षिक अवसर प्रदान करने के लिए भारतीय सेना ने लद्दाख इग्नाइटेड माइंड्स प्रोजेक्ट की शुरुआत की है, तो ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा है, अंग्रेजी भाषा के लिए जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 किसे दिया गया है, आपको बताना है। कल मैंने इसके बारे में आपको बताया था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा अंग्रेजी भाषा के लिए जो साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था अरुंधति सुब्रमण्यम को, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है। अरुंधति सुब्रमण्यम को जो है अंग्रेजी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 दिया गया था, तो ऑप्शन आपका जो बी है बिल्कुल सही है। इनकी रचना कौन सी थी? तो व्हेन गॉड इज ट्रेवलर. क्या थी? व्हेन गॉड इज ट्रेवलर. इसी रचना के लिए जो है अरुंधति सुब्रमण्यम को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 दिया गया था अंग्रेजी भाषा में, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, और 2021 में जारी इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 में बड़े राज्यों में न्याय देने के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष पर आपको बताना है। तो हाल ही में जो इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 प्रकाशित की गई थी, इस रिपोर्ट के अनुसार बड़े राज्यों में न्याय देने के मामले में जो महाराष्ट्र है वह सबसे टॉप पे था, यानी कि ऑप्शन जो इसका सी है बिल्कुल सही है। न्याय देने के मामले में जो है महाराष्ट्र नंबर एक पे था और बड़े राज्यों में सबसे आखिरी स्थान पे था उत्तर प्रदेश, यानी कि उत्तर प्रदेश बड़े राज्यों में सबसे आखिरी स्थान पे था और महाराष्ट्र जो था यह पहले स्थान पे था। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किसे भारत भारती सम्मान प्रदान किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो हाल ही में भारत भारती सम्मान दिया गया उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट के द्वारा डॉक्टर सूर्यबाला को, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, डॉक्टर सूर्यबाला को। अगला प्रश्न हमारा है, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 में पुरुष वर्ग एकल का खिताब किसने जीता? तो ऑस्ट्रेलियन पुरुष मतलब ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 में पुरुष एकल वर्ग का खिताब जीता जीता नोवाक जोकोविच ने। ये सर्बिया के खिलाड़ी, आप ध्यान दीजिएगा, नोवाक जोकोविच जो है ये सर्बिया के खिलाड़ी है, इन्हीं के द्वारा पुरुष एकल का खिताब जीता गया ऑस्ट्रेलियन ओपन में। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, राइट आंसर आपका हो जाएगा नोवाक जोकोविच। अगला प्रश्न हमारा यहाँ पे है, <clears throat> और किस फार्मूला वन ड्राइवर को ब्रिटेन की महारानी ने सर्वोच्च नागरिक सम्मान नाइटहुड से हाल ही में सम्मानित किया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो फार्मूला वन ड्राइवर का नाम क्या है? तो लुइस हैमिल्टन, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। हाल ही में लुइस हैमिल्टन को ब्रिटेन की महारानी ने जो है सर्वोच्च नागरिक सम्मान नाइटहुड से सम्मानित किया था, तो ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही हो जाएगा, लुइस हैमिल्टन। अगला प्रश्न हमारा है, भारतीय रेलवे ने विश्व की पहली हॉस्पिटल ट्रेन का उद्घाटन किस नाम से किया है?
तो भारतीय रेलवे के द्वारा विश्व की पहली हॉस्पिटल ट्रेन का जो उद्घाटन यह किस नाम से किया गया? तो लाइफ लाइन एक्सप्रेस के नाम से, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, लाइफ लाइन एक्सप्रेस के नाम से। अगला प्रश्न हमारा है, किस मंत्रालय के द्वारा कोविड टीका संघ सुरक्षित वन धन और उद्यम अभियान की शुरुआत की गई है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो यह मंत्रालय है जनजाति मामलों का मंत्रालय, इसके जो मंत्री हैं अर्जुन मुंडा, इन्हीं के द्वारा जो है जनजाति मामलों के जो मंत्री हैं अर्जुन मुंडा, इन्हीं के द्वारा कोविड टीका संघ सुरक्षित वन धन और उद्यम अभियान की शुरुआत की गई है। तो आप इसे याद रखिएगा, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा है, किस राज्य ने गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण के लिए मातृ कवचम योजना की शुरुआत की है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण के लिए मातृ कवचम योजना की शुरुआत की है केरल ने, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, केरल की गवर्नमेंट के द्वारा जो है इस योजना को शुरू किया गया है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, किस वर्ष को जो है यूनाइटेड नेशन यानी कि संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया? आपको उस वर्ष का नाम बताना है जिस वर्ष को यूनाइटेड नेशंस की जो महासभा है उसके द्वारा मोटे अनाज का वर्ष घोषित किया गया है। तो वर्ष 2023 जो आपका है, वर्ष 2023 को मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, वर्ष 2023 को मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में किस भारतीय एयरलाइन कंपनी की all in one pilot team ने उत्तरी ध्रुव पर 16,000 किलोमीटर लगातार उड़ान भरकर इतिहास रचा है? आपको उस एयरलाइन कंपनी का नाम बताना है। तो यह एयरलाइन कंपनी है एयर इंडिया। एयर इंडिया के जो पायलट उन्होंने उत्तरी ध्रुव पर 16,000 किलोमीटर लगातार उड़ान भरकर इतिहास रचा है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा एयर इंडिया, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा है, भारत का इक्यावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन किया गया था गोवा की राजधानी पणजी में, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, गोवा की राजधानी पणजी में। और social entrepreneurship of the year 2020 award से किसे सम्मानित किया गया? तो social entrepreneurship of the year 2020 award से सम्मानित किया गया था अशरफ पटेल को, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, अशरफ पटेल। अगला प्रश्न हमारा यहाँ पे है, पार्लियामेंट्री मैसेंजर इन राजस्थान पुस्तक के लेखक कौन है? Very very important. तो पार्लियामेंट्री मैसेंजर इन राजस्थान पुस्तक के लेखक कौन है? तो इनका नाम है डॉक्टर के एन भंडारी। क्या नाम है इनका? तो डॉक्टर के एन भंडारी के द्वारा जो है पार्लियामेंट्री मैसेंजर इन राजस्थान पुस्तक को लिखा गया है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तथा इस पुस्तक का विमोचन किया एम वेंकैया नायडू ने। अगला प्रश्न हमारा है, 2032 के जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल होंगे उनकी मेजबानी कौन सा शहर करेगा? Very very important.
तो 2032 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की मेजबानी करेगा ब्रिस्बेन, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, ब्रिस्बेन। अगला प्रश्न हमारे यहाँ पे है, और फरवरी 2021 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति द्वारा प्रकाशित पुस्तक कौन सी थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो जो है फरवरी 2021 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के द्वारा एक पुस्तक का प्रकाशन किया गया था जिसका नाम था प्ले बुक, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, प्ले बुक। अगला प्रश्न हमारा है, केंद्रीय बजट 2021-22 में जो है रेलवे के लिए कितनी धनराशि प्रस्तावित की गई आपको बताना है। तो आप याद देखिएगा एक लाख दस हजार पचपन करोड़, आप याद देखिए इस प्रकार लिखा जाएगा एक लाख दस हजार पचपन करोड़ रुपए की जो धनराशि थी यह जो है प्रस्तावित की गई थी किसके लिए, तो रेलवे के लिए। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, राइट आंसर आपका जाएगा एक लाख दस हजार पचपन करोड़ रुपए की जो धनराशि थी यह प्रस्तावित की गई थी भारतीय रेलवे को केंद्रीय बजट 2021-22 में। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारे यहाँ पे है, और किन दो देशों किन दो देशों ने तीसरी आर्कटिक विज्ञान मंत्री स्तरीय बैठक 2021 का आयोजन किया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो तीसरी आर्कटिक विज्ञान मंत्री स्तरीय बैठक का जो आयोजन था 2021 में किया गया जापान और आइसलैंड के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, जापान और आइसलैंड के द्वारा। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने उत्तर प्रदेश के किस जिले में मां विंध्यवासिनी कॉरिडोर परियोजना की आधारशिला रखी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो यह उत्तर प्रदेश का दूसरा मंदिर कॉरिडोर आप याद देखिएगा, यह उत्तर प्रदेश का दूसरा मंदिर कॉरिडोर है जिसका उद्घाटन किया गया मिर्जापुर में, आप याद देखिएगा। तो जो माँ विंध्यवासिनी कॉरिडोर परियोजना यह उत्तर प्रदेश की दूसरी मंदिर कॉरिडोर परियोजना है जिसकी जो आधारशिला है रखी गई मिर्जापुर में, तो आप इसे याद देखिएगा। वहीं पहली मंदिर कॉरिडोर परियोजना कौन सी थी, तो जो है विश्वनाथ, आप याद देखिएगा बाबा विश्वनाथ जो वाराणसी की परियोजना थी, कॉरिडोर परियोजना, वह भारत की पहली मंदिर कॉरिडोर परियोजना थी तथा यह माँ विंध्यवासिनी कॉरिडोर परियोजना यह दूसरी परियोजना है जो कि मिर्जापुर में बनाई जा रही है। तो दोनों आपको याद रखना है। इसके बाद अगला है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने निम्नलिखित में से किस राज्य को डिजिटल इंडिया पुरस्कार 2020 प्रदान किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने निम्न में से किस राज्य को डिजिटल इंडिया पुरस्कार 2020 प्रदान किया है? तो बिहार को, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, बिहार। अगला प्रश्न हमारा है, ए आई फॉर ऑल यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फॉर ऑल पहल के लिए किस कंपनी ने सीबीएसई और शिक्षा मंत्रालय के साथ सहयोग किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो आर्टिफिशियल फॉर ऑल पहल के लिए किस कंपनी ने सीबीएसई और शिक्षा मंत्रालय के साथ सहयोग किया है? तो इंटेल ने, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही हो जाएगा, इंटेल। अगला प्रश्न हमारा यहाँ पे है, और विश्व की सबसे बड़ी फ्लोटिंग 600 मेगावाट की सौर परियोजना का जो निर्माण किस बांध पर किया जाएगा? Very very important.
तो विश्व की सबसे बड़ी 600 मेगावाट की जो सौर ऊर्जा परियोजना है इसका निर्माण किया जाएगा ओंकारेश्वर बांध पर, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, ओंकारेश्वर बांध। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में ह्यूमन राइट्स सेल के प्रमुख कौन बनाए गए हैं? तो ह्यूमन राइट्स सेल के प्रमुख बनाए गए हैं मेजर जनरल गौतम चौहान, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, मेजर जनरल गौतम चौहान। अगला प्रश्न हमारा है, खराब वित्तीय स्थिति के कारण 2021 के अंत में आरबीआई द्वारा किस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया गया था? बोले इसको बताना है आपको। तो खराब वित्तीय स्थिति के कारण जुलाई 2021 में जो है मडगाम शहरी सहकारी बैंक लिमिटेड का जो लाइसेंस था आरबीआई ने रद्द कर दिया था। तो ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही हो जाएगा, मडगाम शहरी सहकारी बैंक लिमिटेड। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में रासायनिक हथियार निषेध संगठन के बाहरी लेखा परीक्षक के रूप में किसे चुना गया है? तो रासायनिक हथियार निषेध संगठन के बाहरी लेखा परीक्षक के रूप में चुना गया है और इनका नाम है गिरीश चंद्र मुर्मू, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, गिरीश चंद्र मुर्मू को। अगला प्रश्न हमारा है, और पहली किसान रेल जो है कहाँ से कहाँ तक चलाई गई थी आपको बताना है। तो पहली किसान रेल कहाँ से कहाँ तक चलाई गई थी? तो देवलाली से दानापुर। देवलाली आपको मिलेगा महाराष्ट्र में और दानापुर आपको मिलेगा बिहार में। तो देवलाली से दानापुर के मध्य चलाई गई थी पहली किसान रेल। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगला प्रश्न हमारा है, जो हाल ही में चक्रवात आया था तौकते, इसका जो नामकरण था किसके द्वारा किया गया था? तो तौकते चक्रवात का नाम दिया था, नाम निर्धारित किया था म्यांमार ने, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी है बिल्कुल सही, इसके नाम का जो निर्धारण है किया गया था म्यांमार के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी है बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा यहाँ पे है, हाल ही में यूनेस्को द्वारा जो है ई नाइन को शुरू किया गया था, ई नाइन पहल को, तो आपको बताना है कि ई नाइन का संबंध किससे है? तो यूनेस्को द्वारा शुरू की गई ई नाइन का संबंध है आपका शिक्षा से, यानी कि एजुकेशन से, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, एजुकेशन। अगला प्रश्न हमारा है, अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है यहाँ पे, और भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा जिसके द्वारा कार्बन वॉच को लॉन्च किया गया था? तो कार्बन वॉच को लॉन्च करने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है चंडीगढ़, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, चंडीगढ़। अगला प्रश्न हमारा यहाँ पे है, और कौन सा एयरपोर्ट दुनिया का पहला स्मार्ट रीडिंग एयरपोर्ट बन गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो दुनिया का पहला स्मार्ट रीडिंग एयरपोर्ट बन गया है दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट। अगला प्रश्न हमारा है, पैंतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेले का केंद्र विषय कौन सा देश था, आपको बताना है। तो पैंतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेले का केंद्र विषय था बांग्लादेश, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, बांग्लादेश जो है पैंतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेले का केंद्र विषय था। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बांग्लादेश। अगला प्रश्न हमारा है, यूनेस्को के द्वारा वर्ष 2021 के लिए विश्व पुस्तक राजधानी के रूप में किस शहर को नामित किया गया है?
तो यूनेस्को के द्वारा विश्व पुस्तक राजधानी 2021 के रूप में नामित किया गया जॉर्जिया का शहर तिबलिस तिबलिसी, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, यह जॉर्जिया का शहर है तिबलिसी, इसी को जो है विश्व पुस्तक राजधानी 2021 के रूप में नामित किया गया। तो आप इसे याद देखिएगा, तिबलिसी यह जॉर्जिया का शहर है। हाल ही में एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है जय शाह को, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, जय शाह। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में जकार्ता में आसियान सचिवालय में जो है भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो जकार्ता में जो आसियान का सचिवालय है उसमें जो है भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है जयंत एन खोब खोबरागड़े को, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, जयंत एन खोबरागड़े को जो है आसियान सचिवालय में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया। अगला प्रश्न हमारा है, भारत की पहली समुद्र के नीचे सुरंग किस शहर में वर्ष 2023 तक तैयार हो जाएगी? तो भारत की पहली जो समुद्र के नीचे सुरंग है यह मुंबई में 2023 में बनकर तैयार हो जाएगी। तो राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन सी मुंबई में, यानी कि ऑप्शन सी मुंबई। अगला प्रश्न हमारा है, कौन सा राज्य चौथे वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव 2021 का आयोजन करेगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो चौथे वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव 2021 का आयोजन किया जाएगा आपका केरल में, यानी कि किया गया। तो आप इसे याद रखिएगा, ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, केरल में, तथा यह वर्चुअल रूप से आयोजित किया गया था। अगला है, और किस मंत्रालय ने फ्रेट बिजनेस डेवलपमेंट पोर्टल को लॉन्च किया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो फ्रेट बिजनेस डेवलपमेंट पोर्टल को लॉन्च किया गया था रेलवे मंत्रालय के द्वारा, यानी कि रेल मंत्रालय के द्वारा। तो ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, रेल मंत्रालय। अगला प्रश्न हमारा है, Khelo India ice hockey tournament का जो शुभारंभ हाल ही में किस जगह पर हुआ? तो Khelo India ice hockey tournament का जो शुभारंभ है हाल ही में किया गया था कारगिल में, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, कारगिल में। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, कारगिल। आज का लास्ट प्रश्न हमारा है, हाल ही में South Asia group for energy का प्रमुख कौन बना है? तो South Asia group for energy के नए प्रमुख बना है राम विनय शाही, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, राम विनय शाही। तो आज का हमारा जो Current Affairs का टेस्ट था सातवें नंबर का, उसको हमने कंप्लीट कर लिया है। आई होप यह वीडियो आपको पसंद आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.